Hello friends, Navish garden में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं इस कनेर के प्लांट के बारे में। आप देख सकते हैं कनेर के ऊपर कितनी ज़्यादा flowering हुई दोस्तों, कितने ज़्यादा कनेर के ऊपर फूल आए हुए हैं। कंप्लीट कनेर जो है वो फूलों से भरा हुआ है। दोस्तों कनेर पर ज़्यादा से ज़्यादा flowering कैसे पा सकते हैं, कनेर की कटिंग कब लगाते हैं, कनेर को लगाने का तरीका क्या होता है, कनेर के अंदर क्या क्या चीज़ें डाली जाती हैं और कनेर को रखा कहाँ पर जाता है, ये सारी बातें आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो मेरे साथ वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहिएगा, इससे आपको कनेर की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिलेगी और अगर आपके पास ये पौधा है तो आप उसकी केयर करना आसानी से सीख जाएंगे और कुछ सीक्रेट्स बातें भी आपको उसकी पता चलेंगी। तो सबसे पहले दोस्तों कनेर को लगाने के तरीके के बारे में बात करते हैं। कनेर को लगाने के लिए आप दो तरीकों का यूज कर सकते हैं। सबसे पहले तो आप अपने पास अगर कटिंग है या फिर आप कहीं से कटिंग ला सकते हैं जो कि विदाउट कॉस्ट हो, तो आप कटिंग से भी इसको आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसकी अक्सर कटिंगें और अलग-अलग कलर जो है आपको रोड डिवाइडर के ऊपर देखने को मिलेंगे। जो हमारे फोर वे होते हैं उनके बीच में रोड डिवाइडर होते हैं, वहाँ पर लगभग जो है गवर्नमेंट द्वारा इनको लगा दिया जाता है और मल्टी कलर्स होते हैं दोस्तों, तो आप वहाँ से भी इसकी एक कटिंग ला करके लगा सकते हैं। अब बात करते हैं कटिंग लगाने का सही तरीका क्या होता है। तो कटिंग लगाने का सही तरीका होता है दोस्तों, आप इसको इतना सा कट कर लीजिए। इतना सा कट करने के बाद में इसके कंप्लीट पत्तों को ऊपर से हटा दीजिए और हटाने के बाद इसको डायरेक्ट आप कोकोपीट के अंदर, नारियल का जो फूसा होता है उसके अंदर या फिर नदी की रेत के अंदर डायरेक्ट इसको लगाइए और छाया में कुछ दिनों के लिए रख दीजिए दोस्तों, जहाँ पर अंधेरा ना हो लेकिन डायरेक्ट सनलाइट ना पड़े, वहाँ पर इसकी कटिंग को रख दीजिए, ये आसानी से चल जाएगी। सिर्फ जून और मई के महीने में कटिंग मत लगाइए, उसके आगे पीछे कभी भी आप इसकी कटिंग लगा सकते हैं, ये आसानी से चल जाएगी दोस्तों। एक जनवरी और दिसंबर में मत लगाइए, उस टाइम पर भी नहीं चलेगी और जून और मई में भी नहीं चलेगी, ज़्यादा गर्मी में भी नहीं और ज़्यादा सर्दी में भी नहीं। उसके अलावा लगातार इसकी आप कटिंग लगा सकते हैं, हर मौसम में इसकी कटिंग लग जाएगी। अगर आप इसको नर्सरी से परचेज करना चाहते हैं तो नर्सरी से आपको ये तीस से चालीस रुपये का पौधा पड़ेगा, ज़्यादा से ज़्यादा पचास साठ रुपये ले लेगा नर्सरी वाला, इससे ज़्यादा नहीं लेगा दोस्तों। तो वहाँ से भी आप इस पौधे को ला करके लगा सकते हैं। और इसके अंदर दोस्तों एक चीज़ बेनिफिट ये है कि कनेर के अंदर बहुत सारे कलर होते हैं। ये मेरे पास थोड़ा सा पिंक सी शेड का कलर है, आप चाहो तो रेड कलर भी हो सकता है इसके अंदर, वाइट भी हो सकता है, येलो भी हो सकता है, बहुत सारे कलर आते हैं दोस्तों। आप नर्सरी पर आपके पास चॉइस है, आप जैसा कलर का कनेर ला करके लाना चाहते हैं वैसा लगा सकते हैं। ये बहुत बड़े बड़े पौधे यानी कि पेड़ रूप भी ले लेते हैं दोस्तों। तो आप इसको स्टार्टिंग में एक बड़े गमले के अंदर लगा दीजिए, यानी 16 से 20 इंची के गमले के अंदर आप इसको लगाइए, उसके अंदर ये आसानी से 3-4 साल तक चलता रहेगा। उसके बाद फिर आप इसको निकाल करके रिपोर्ट कर सकते हैं या फिर इसकी नीचे से जड़ों को काट करके दोबारा से उसी गमले में भी इसको लगा सकते हैं दोस्तों।
दूसरा बात करते हैं अब इसके अंदर हम मिट्टी कैसी रखें, तो मिट्टी के लिए आप कनेर के लिए इसमें फर्टिलाइज़र की थोड़ी सी मात्रा ज़्यादा रखेंगे और फर्टिलाइज़र में आप वर्मी कंपोस्ट को ज़्यादा रखेंगे दोस्तों। इसके अंदर आप गोबर की खाद को भी मिला सकते हैं या वर्मी कंपोस्ट की मात्रा को बढ़ा सकते हैं। यानी कि एक हिस्सा आपको नदी की रेत लेनी है, एक हिस्सा हार्ड मिट्टी लेनी है और कम से कम भी दो हिस्से, यानी जितना ये लिया उससे डबल आपको इसके अंदर फर्टिलाइज़र लेना है, वो भी गोबर की पुरानी खाद को लेना है। इन सभी का मिश्रण बना करके दोस्तों आप उसके अंदर कनेर को लगाइए, कनेर लगातार चलता रहेगा दोस्तों और बहुत ही अच्छी flowering करेगा और इसके अंदर बंच के अंदर जो है वो फूल देखने को आपको मिलेंगे। कनेर के अंदर दोस्तों कभी भी खुशबू नहीं होती है, ये खुशबू लेस पौधा होता है। और बात रही फंगस की, तो इसके ऊपर फंगस लगने का थोड़ा सा खतरा रहता है दोस्तों, क्योंकि इसके ऊपर मकड़ियाँ जो है अपना जाला बना लेती हैं और इसकी पत्तियों के ऊपर इस तरीके से थोड़ी सी डेडनेस आ जाती है। तो इस चीज़ से बचने के लिए आप नीम ऑयल का स्प्रे कर सकते हैं हर पंद्रह दिन के गैप पर, या फिर आप इसके ऊपर हर रोज़ स्प्रे कर सकते हैं नॉर्मल पानी का। जब भी आप पौधों को पानी दें तो कनेर के ऊपर आप पाइप से थोड़ा सा सावर कर सकते हैं या फिर किसी और चीज़ से भी, अगर आपके पास सावरिंग करने के लिए कोई अलग इक्विपमेंट है तो आप उसकी सहायता से भी इसके ऊपर पानी का ऐसे फुहारा मार सकते हैं, जिससे क्या हुआ कनेर के ऊपर अगर किसी प्रकार का कोई भी इंसेक्ट बैठा होगा तो वो साफ़ हो जाएगा। जैसा कि मैं आपको दिखाता हूँ, अभी इसके अंदर जो है ये देखिए, इसके अंदर इस तरीके से फंगस लग जाती है दोस्तों। अगर इसमें सही से दिख रहा है तो ये देखिए, ये दो कीड़े से हैं जो कि इसके ऊपर बैठे हुए हैं। तो इस प्रकार से इसके ऊपर फंगस लग जाती है। तो आपको क्या करना है, नीम ऑयल का स्प्रे या फिर पानी का प्रेशर फुहारा इसके ऊपर मारना है, जिससे ये साफ़ हो जाएगा। अब इसको रखने की बात आती है कि इसको रखे कहाँ पर, तो दोस्तों कनेर को रखने के लिए आपको किसी सेमी शेड एरिया की ज़रूरत पड़ेगी, जहाँ पर चार से पाँच घंटे की धूप लग जाए, उसके बाद छाया आ जाए दोस्तों। कंप्लीट धूप के अंदर अगर इसको रखोगे, कंप्लीटली धूप में रखोगे तो इसको पानी की रिक्वायरमेंट ज़्यादा हो जाएगी। अगर थोड़ा सा शेडी एरिया में रख दोगे तो कलर जो है फूलों का वो थोड़ा सा अच्छा आ जाएगा, और बिल्कुल अगर धूप में रखोगे तो कलर थोड़ा सा फेड हो जाएगा दोस्तों फूलों का, और मरेगा नहीं। फुल धूप में भी आप रख सकते हैं, अगर आपके पास जगह नहीं है तो कंप्लीट सारा दिन की सनलाइट के अंदर भी आप इसको छोड़ सकते हैं, वहाँ भी आसानी से चलता रहेगा। दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि हम इसको जो है फर्टिलाइज़र के रूप में और कितने टाइम के बाद फर्टिलाइज़र दोबारा से डालें दोस्तों, और और क्या-क्या दे सकते हैं। यानी कि हमने सिर्फ इसमें वर्मी कंपोस्ट और गोबर की खाद ही डाली है, अब हम इसको क्या देख सक, दे सकते हैं। तो हर एक महीने के गैप पर जब स्टार्टिंग में आप लगाओ तब तो आपको इसको छः महीने तक कुछ भी नहीं देना, क्योंकि आपने बहुत ज़्यादा मात्रा में क्या किया है, पहले ही गोबर की खाद और फर्टिलाइज़र जो है वो मिट्टी के अंदर मिला रखे हैं। लेकिन जब ये बड़ा हो जाए थोड़ा सा छः महीने के बाद इसके अंदर आप जो है जब ये ग्रोथ ले ले अच्छे से, एक बार इसके ऊपर फूल आकर के चले जाएँ, उसके बाद से फिर इसके अंदर आपको दोबारा से जो है वो फर्टिलाइज़र जो है लिक्विड फॉर्म में डालनी है। यानी कि लिक्विड फॉर्म में आप सीविड का भी यूज कर सकते हो, डीएपी का भी यूज कर सकते हो और इसके अंदर एनपीके का भी यूज कर सकते हो। एनपीके सोलह सोलह का यूज करना है। डीएपी आपको जैसा कि मैंने अपने अदर वीडियो में बताया डीएपी का यूज कैसे करना होता है, वहाँ से देख करके आप इसके अंदर डीएपी डाल सकते हो, या फिर लिक्विड मैन्योर में आप सीविड समुद्री खाद का भी यूज कर सकते हो। उससे क्या होगा, इसके अंदर flowering बढ़ जाएगी दोस्तों और आपका कनेर कंप्लीट जो है फूलों से भर जाएगा। तो दोस्तों कनेर से जुड़ी हुई जानकारी आपको कैसी लगी, आई होप आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। दोस्तों अगर ये जानकारी पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।